वो भी मोदी जी पूरा करेंगे। और 75 साल की बात कहीं भी नहीं लिखी है bjp की तरफ से। और उन्होंने कहा कि जो तीसरा टर्म है वो भी प्रधानमंत्री पूरा करेंगे। हैदराबाद में मौजूद amit shah ने बड़ा बयान दिया। देश के गृह मंत्री amit shah, उन्होंने कहा कि मोदी जी तीसरा टर्म पूरा करेंगे, 75 की उम्र के बाद भी पीएम बने रहेंगे मोदी। bjp के संविधान में 75 साल की बात नहीं लिखी है। kejriwal ने पीएम के रिटायर होने की बात कही थी, जिस पर amit shah की तरफ से बयान दिया गया और कहा कि रिटायर होने की कगार पर नहीं है मोदी जी, बल्कि अपना तीसरा टर्म भी वो पूरा करेंगे। तो चुनावी माहौल के बीच जगह जगह पर प्रचार प्रसार का सिलसिला हो रहा। अब तीसरे चरण के बाद अब चौथे चरण की, तो चौथे चरण में दक्षिण में वोट डाले जाने हैं और उसके पहले हैदराबाद में यह बड़ा बयान।
मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं। bjp के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि bjp के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा। सबसे पहले आडवाणी जी को रिटायर किया गया, उसके बाद मुरली मनोहर जोशी जी को रिटायर किया गया, फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया, फिर यशवंत सिन्हा को रिटायर किया गया। अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं। तो मैं bjp से पूछना चाहता हूं, आपका प्रधानमंत्री का दावेदार कौन है?
एंड कंपनी और पूरे इंडिया अलायंस को कहना चाहता हूं, मोदी जी 75 साल के हो जाए, इससे आपको आनंदित होने की जरूरत नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी के संविधान में कहीं नहीं लिखा है। मोदी जी ही ये टर्म पूरी करेंगे और मोदी जी ही आगे देश का नेतृत्व करते रहेंगे। इसमें भारतीय जनता पार्टी में कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये कंफ्यूजन खड़ा करना। पहले एक बात समझ लो, उनकी बेस ये है कि मोदी जी को बदले जाएंगे। मोदी जी को बदलना ही नहीं है, मैंने स्पष्ट कर दिया, अब बैठ जाओ। अरे भाई, पहले मूल क्यों ऐसा बोले हैं कि 75 के बाद मोदी जी को बदलेंगे, वो तय हो चुका है, नहीं बदलना है, बैठ जाइए।
तो सुना आपने क्या कहना था Arvind Kejriwal का और क्या कहना था amit shah का। सीधे तौर पर यह कहना है कि 75 साल की बात कहीं पर भी bjp के संविधान में नहीं लिखी है और तीसरा टर्म भी पीएम पूरा करेंगे। पवन गौर संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। पवन, यानी कि bjp ने यह स्पष्ट कर दिया है कि तीसरी बार भी अगर सरकार बनती है तो चेहरा pm modi का ही होगा और मोदी जी ही प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ लेने वाले हैं। इस तरीके से bjp ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है।
देखिए, जाहिर तौर पर इसमें कोई शक और शुबा की कोई गुंजाइश ही नहीं थी। bjp पहले दिन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर चुनाव लड़ रही है। आपने देखा होगा कि पूरा जो संकल्प पत्र था वो भी मोदी की गारंटी के नाम पर bjp ने लॉन्च किया और पूरे देश भर में जहां भी जितने भी, चाहे वो सांसद के उम्मीदवार हों या bjp के अलग जो बड़े नेता हैं, वो जहां भी चुनाव प्रचार कर रहे हैं सब जगह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर चुनाव प्रचार किया जा रहा है, उन्हीं के नाम पर वोट मांगे जा रहे हैं। इस बात से पहले ही दिन से ये पूरी बात एकदम स्पष्ट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही अगर इस बार bjp फिर से सत्ता में आती है तो फिर से प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। हालांकि Arvind Kejriwal ने एक 75 साल की उम्र का जिक्र कर कर एक थोड़ा सा एक कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश की। उसके बाद में तमाम bjp के बड़े नेताओं ने, चाहे वो गृहमंत्री amit shah हो, bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा हो, उन्होंने लगातार हमला करके उन्होंने साफ कर दिया कि 75 साल के जो उम्र की वो जो बात कर रहे हैं, ऐसा bjp के संविधान में कहीं लिखा नहीं है। इससे पहले आपको बता दूं कि बीएस येदियुरप्पा जो कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रहे, इस समय bjp पार्लियामेंट्री बोर्ड के मेंबर हैं, उनकी खुद की उम्र जो है वो तकरीबन 80 साल के आसपास है। तो ऐसी कंडीशन में कई सारे नेता ऐसे हैं जो इसमें लोकसभा चुनाव भी लड़ रहे हैं, चाहे वो बात हो हेमा मालिनी की बात करें या फिर जगदम्बिका पाल की बात करें, कई सारे नेता जो हैं जिनकी उम्र 75 साल या उससे पार हो चुकी है वो इस समय लोकसभा चुनाव भी लड़ रहे हैं। तो ऐसा कोई नियम bjp के संविधान में नहीं है कि जो 75 साल हो जाएगा तो उसको उसके बाद में पद से हटा दिया जाएगा। लेकिन बहुत सारे जो बड़े जो नेता है, वरिष्ठ जो नेता रहे पार्टी के, 75 साल की उम्र के बाद उनको लगा कि अब पार्टी में हम एक्टिव तौर पर काम नहीं कर पाएंगे, तो उसके बाद में खुद ही उन्होंने एक फैसला लिया कि वो अब वो साइडलाइन हो जाते हैं। लेकिन यहां प्रधानमंत्री आपने देखा कि लगातार पूरे 5 साल देखा, पिछले तकरीबन 20 साल से वो अपने सार्वजनिक जीवन में हैं, उसके बावजूद लगातार वो 15 से 16 घंटे काम करते हैं। लगातार आपने देखा कि वो पूरे दिन, अगर चुनाव प्रचार की भी बात करें तो एक एक दिन में गर्मी के बीच में वो 3 से 4 पब्लिक सभाओं को एड्रेस कर रहे हैं, उसके बाद में शाम को रोड शो कर रहे हैं। तो प्रधानमंत्री को कोई समस्या नहीं और bjp ने एकदम स्पष्ट कर दिया है कि पहले दिन से प्रधानमंत्री अगर bjp अगर सत्ता में आती है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे और अपना पूरा कार्यकाल, वो जो तीसरा टर्म उनको मिलने वाला है, उसको पूरा अपना अपना कार्यकाल पूरा करने जाएंगे। तो यानी bjp की तरफ से इनका स्टैंड पहले दिन से क्लियर है, उसको आज एक बार फिर से bjp के वरिष्ठ नेताओं, चाहे वो गृहमंत्री amit shah की बात करें या bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा की बात करें, उन्होंने आज फिर से एक बार स्पष्ट कर दिया है।
बिल्कुल, विपक्ष की तरफ से कई नाम भी गिनाने की कोशिश की गई कि 75 साल में किन लोगों को रिटायर किया गया है, लेकिन गृह मंत्री amit shah ने यह जवाब दिया है विपक्ष को करारा कि चाहे कुछ भी हो जाए, 75 साल की बात कहीं भी bjp के संविधान में लिखी ही नहीं गई है कि पीएम रिटायर भी हो जाए। बहुत शुक्रिया पवन जानकारी देने के लिए और विस्तार से।